तो स्वागत है आपका मेरे पिजन में यानि ती स्वाइल काथी पिजन में जहां के मैं आपको देली नए-ए सबस्या बनाना से खाती हूँ नए-ए तरीपे के खाने बनाना से खाती हूँ जिससे के आप अपना देली की कुकिंग जो है रोज मतला का खाना है आप उसको और बेहतर बना सके और स्वाविस्ट बना सके और दूसरों की तारिफों पर पात्र बना सके तो इसके लिए चलिए देखते हूं आज क्या बनना है मेरे किचन मेरे अज मैं आपको घर पे अगह बहुत सारी चीजों में इस्तेमाल करते हैं चाहे केक हो पेस्ट्रीज हो या फिर कोई भी स्वीट डीश हो इससे बहुत अच्छे से इस्तेमाल करते हैं इसके लिए क्या किया है मैंने यहां पे करीब 600 ग्राम दूद लिया है आधा लिटर से जरा ज़ादा लिया है आप चाहे तो आधा लिटर भी ले सकते हैं इसको हम क्या करेंगे पहले ग्यास पे चड़ा देते और साथ ही हम यहां पे आट करेंगे वन कप शुगर पहले शुगर हमने इसमें आट करती है और अब हम इन दोनों को ऐसे चलाते हुए गाढ़ा करेंगे ऐसे हिलाते रहेंगे बीट बीट में ताकि चीनी अच्छे से हमारी मिली भी जाए और नीचे से चिपके नहीं नहीं तो तली में चिपक करके चीनी जल सकती है इसे ही इसे चलाते हुए हम बीच विश में चलाते जाएंगे और ऐसे ही दूद को हम गाढ़ा कर लेंगे कितना गाढ़ा करने है मैं आपको बता देती हूं कि 500 का 200 रह जाए बतलब आधे से ज़रा कम हो जाए तब तक के हमें ये दूद गाढ़ा कर रहेंगे चलिए पहले आप फिर दूद गाढ़ा कर लेते हैं पक्ते पक्ते गाढ़ा हो चुका है ये हमारा काफी कम हो चुका है दूद करीब यहां पे 200-200 ग्राम ही अब बचाए मतलब आधे से ज़रा कम हो चुका है इतना इसको दूद को पकाने के लिए मुझे करीब 30-40 मिनिट का समय लगा है जिसमें मैं इसको बीच बीच में लगतार हिलाती रही हूँ ताकि ये जले नहीं अब हमें इसमें क्या करना है एक चुटकी बेकिंग सोडा डालना है स्वारी बेकिंग पाउडर डालना है और ग्यास को बंद कर देना है इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बेकिंग पाउडर डाला है मैंने यहां पर अब हम इसे यहां पर अच्छे से पैले ठंडा होने देते हैं यह हमारा तयार जो कंडेंस मिल था वो एकदम ठंडा हो चुका है अब क्या करना है हमें ऐसे एक बाउल ले लीजिए या फिर आपको जिस भी बड़कर में इसमें करना हो एक स्ट्रेनर रखके हम इसको स्ट्र जाए है चलिए इसे हम फटा पट छान लेते हैं फिर यह देखिए हमारा कंडेंस मिल घर पर प्योर मिलक के साथ प्योर दूद के साथ बन करके तयार है इसको बनाने में मुझे आदर से पॉन गंटे का समय लगा है लेकिन यह आपके घर में शुद्ध बन करके तयार है कोई भी अपनी डेजर्ट बनाए लट्टू खीर कुछ भी बनाया उसमें यह बहुत ही अच्छा लगेगा और मैं आपको इसको एक पर कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूं इसकी है यह ना अच्छा तो चलिए फिर आज भी आप भी अपने घर पे इसे बनाईए और मुझ करिए और अपनी घर मेरी जरूर छोड़ी है कि आपको यह रेसिती कैसे लगी क्या आप चालते हैं कि मैं और भी वीजियो जिस तबी क्या आपके लिए पोस्ट करूं या पिक ना करूं आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत जरूरी है इसमें आप प्लीज मेरे चैनल को झाल.